Hello students, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपको circle का सरकमफ्रेंस फाइंड आउट करना सिखाऊँगी, ठीक है। जब हमें रेडियस गिवन हो तो हम circle का सरकमफ्रेंस कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास एक क्वेश्चन है, find the circumference of a circle whose radius is 14 centimetre, ठीक है। और हम पाई की वैल्यू उन्होंने बोला है कि 22 बाय सेवन हमने लेनी है। और दूसरा सम दिया हुआ है जब रेडियस 3 सेंटीमीटर हो और तब हमने पाई की वैल्यू लेनी है 3.14, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमें गिवन क्या है? गिवन है रेडियस, ठीक है, गिवन है रेडियस। रेडियस कितना गिवन है हमें? 14 सेंटीमीटर, ठीक है। हमने क्या करना है? Circumference of a circle. Radius इतना है तो सरकमफ्रेंस ऑफ the circle कितना, तो लिखिए circum circumference of a circle, उसका क्या फार्मूला होता है? 2 पाई आर, ठीक है। तो this is equal to 2 का 2 आ गया, पाई की वैल्यू उन्होंने क्या बोली हुई है? 22 बाय सेवन लेनी है, ठीक है। मल्टीप्लाई 22 बाय सेवन, हम ए पार्ट कर रहे हैं ना, ये वाला ये कर रहे हैं हम, तो ये ए कर रहे हैं, ठीक है। तो जहाँ पे उन्होंने पाई की वैल्यू दिया 22 बाय सेवन और मल्टीप्लाई are, radius क्या कितना दिया है? 14 सेंटीमीटर। अब हम क्या करेंगे, इसकी कटिंग करेंगे, ठीक है। तो ये कट जाएगा, टू सेवन द फोर्टीन। तो अब हम इसको मल्टीप्लाई कर दें, two multiply twenty two multiply two, two को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई किया फोर्टी फोर और फोर्टी फोर को टू से मल्टीप्लाई किया एटी एट सेंटीमीटर। तो ये आ गया हमारा सरकमफ्रेंस ऑफ अ circle, ठीक है। अब हम इसका बी पार्ट करते हैं। वहां पे हमें रेडियस क्या दिया हुआ है? रेडियस इक्वल टू 3 सेंटीमीटर, ये हमें गिवन है, ठीक है, ये गिवन है। और हमने इसमें भी सरकमफ्रेंस ऑफ circle हम लिखेंगे सरकमफ्रेंस of a circle. फिर उसका फॉर्मूला लिखेंगे टू पाई आर. फिर this is equal to two का टू आ गया, लेकिन यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है कि पाई की वैल्यू हमने लेनी थ्री पॉइंट फोर्टीन, ठीक है। पहले वाले सम में उन्होंने बोला था पाई की वैल्यू हमने लेना है ट्वेंटी टू बाई सेवन, और यहाँ बी पार्ट जो है उसमें उन्होंने बोला है कि हमने लेनी है वैल्यू थ्री पॉइंट फोर्टीन, तो पाई की वैल्यू हम लेंगे three point fourteen multiply R, R कितना है हमें थ्री सेंटीमीटर रेडियस, ठीक है, आर रेडियस है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं हम, ठीक है। तो देखिए अब टू और थ्री को मल्टीप्लाई कर दिया सिक्स, टू थ्री सिक्स और थ्री पॉइंट फोर्टीन, ठीक है। अब थ्री पॉइंट फोर्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे हम सिक्स के साथ, तो सिक्स फोर का ट्वेंटी फोर, सिक्स वन दा सिक्स, सिक्स और टू एट, सिक्स थ्री का एटीन। अब यहाँ पे देखिए डेसिमल लगा हुआ है, तो मल्टीप्लिकेशन में डेसिमल कैसे निकाल लगाते हैं, दो नंबर छोड़ के इधर से, ठीक है, वन टू, दो नंबर छोड़ के डेसिमल लगा तो हम भी इधर से दो नंबर छोड़ के यहाँ पे डेसिमल लगा देंगे, ठीक है। तो ये आ गया हमारा eighteen point eighty four centimetre, ठीक है। तो ये था हमारा सरकमफ्रेंस, ठीक है। उन्होंने बोला था find the circumference of the circle जब हमें रेडियस गिवन है, ठीक है। और यहाँ पे एक बात मैं आपको बतानी चाहूँगी कि यहाँ पे उन्होंने जो हमने ए पार्ट किया था वहाँ पे उन्होंने पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन दी थी, तो हमने वहाँ पे पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन ली। बी पार्ट में उन्होंने हमें गिवन दे दिया कि पाई की वैल्यू हमने थ्री पॉइंट फोर्टीन लेनी है, लेकिन अगर हमें हम आ, ना दी हो, पाई की वैल्यू ना दी हो, ठीक है ना, मेंशन ही नहीं किया कि आप कौन सी वैल्यू लो, तो आपकी मर्जी, आप कोई भी वैल्यू ले सकते हो। आप, आप अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आप जो चाहे आप ट्वेंटी टू बाई सेवन ले लो, चाहे आप थ्री पॉइंट फोर्टीन वैल्यू ले लो, ठीक है। तो आई होप आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आपको पता चल गया होगा कि सरकमफ्रेंस कैसे फाइंड आउट करते हैं अगर हमें रेडियस की गिवन है तो। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.